अक्ट्रिस प्रियंका चोपड़ाइंग दिनों मुंबई में हैं, वो अपनी अपकमिंग वेब सीरीज सिटाजेल के प्रमोशन में काफी बीजी हैं हाला कि बेते दिनों प्रियंका ने अपने एक बयान में कहा था कि एक वक्त था जब उन्हें बॉलिवुड में काफी परिशान किया गया इसलिए वो बॉलिवुड छोड़ कर हॉलिवुड में शिफ्ट हो गई जब प्रियंका चोपडा से ये पूछा गया कि इतने सालों के बाद उन्होंने बॉलिवुड में अपने साथ हुए बलताओ को लेकर क्यों चुपी तोड़ी तो प्रियंका चोपडा ने कहा कि मुझे लगता है कि अब मैं जिन्दिगी के उस मुकाम पर हूँ जहां मैं खुल I'm when I was on the podcast I was asked about the journey of my life and I spoke about you know, when I was young, when I was 10, when I was 15, when I was 22 and I was 30, 40 whatever. So, I was talking about the truth of my journey and I think now, I was confident enough to talk about that phase of my life. I think now, where I am, I was okay enough to kind of, articulate what I felt. I think I had a very tumultuous relationship with what occurred, but I forgave, I moved on a long time ago and then I made my peace with it and I think that's why it was easy for me to talk about it in an open manner, you know, in a safe space. प्रियंका की इस बयान को बॉलिवुड की कई हस्तियों का भी समर्थन मिला है, हलाकि इसके बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट सेक्षन में लिखकर अपनी राय जरूर बताएं, देश और दुनिया की बाकी ख़बरों के लिए सब्सक्राइब करें, इंडिया पबलिक ख़ अबलकुल न भूले